हाल ही में kangana बीफ खाने को लेकर विवादों में फंस गई थी। महाराष्ट्र कांग्रेस के नेता विजय वडेट्टीवार ने kangana पर बीफ खाने का इल्जाम लगाया, जिस पर kangana ने सफाई पेश की और इन सभी आरोपों को सिरे से नकार दिया। ये controversy खत्म भी नहीं हुई थी कि kangana का एक पुराना पोस्ट बेहद वायरल हो गया। इस पोस्ट में उन्होंने कहा कि पेरेंट्स को बच्चों की सेक्स लाइफ को लेकर सहज होना चाहिए। kangana ने कहा कि जब उनके पेरेंट्स को पता चला कि वो सेक्सुअली एक्टिव हैं तो वो हैरान रह गए। kangana ने एक इवेंट में सेक्स को लेकर कहा, मुझे लगता है कि पेरेंट्स इस बात को लेकर सहज होना चाहिए कि उनके बच्चों का सेक्सुअल पार्टनर है और बच्चों को भी रिस्पॉन्सिबल सेक्स करना चाहिए। उन्हें यकीनन प्रोटेक्शन का इस्तेमाल करना चाहिए। मोनोगमी बेहद अहम है, पार्टनर्स बदलना बिल्कुल भी ठीक नहीं है। इसको लेकर एक बहुत गहरा विज्ञान है जो ये बताता है कि आपको एक से ज़्यादा पार्टनर क्यों नहीं रखने चाहिए और आपको अपनी एनर्जी और आपके चक्रों को क्यों नहीं बिगाड़ना चाहिए। अब इस पुराने वीडियो पर kangana को बहुत ट्रोल किया जा रहा है। इससे पहले kangana को बीफ को लेकर भी ट्रोल किया जा रहा था। तब kangana ने ट्वीट कर कहा था, मैं गौ मांस या किसी अन्य प्रकार के लाल मांस का सेवन नहीं करती। ये शर्मनाक है कि मेरे बारे में पूरी तरह से आधारहीन अफवाहें फैलाई जा रही हैं। मैं दशकों से योगिक और आयुर्वेदिक जीवन शैली की वकालत और प्रचार कर रही हूँ। अब ऐसी रणनीतियाँ मेरी छवि धूमिल करने के लिए काम नहीं करेंगी। मेरे लोग मुझे जानते हैं और वो जानते हैं कि मैं एक गौरवान्वित हिंदू हूँ और कोई भी चीज़ उन्हें कभी गुमराह नहीं कर सकती। जय श्री राम। लेकिन इस ट्वीट के बाद लोगों ने kangana के पुराने ट्वीट खोज निकाले जिसमें वो बीफ खाने वालों की वकालत करती नजर आई। kangana ने कहा, बीफ या अन्य मांस खाने वाले कुछ गलत नहीं है और इससे किसी धर्म का कुछ लेना देना नहीं है। इसके साथ ही एक ऐसा ट्वीट भी वायरल हुआ जो kangana ने अपने राजस्थान के दौरे का किया था। इसमें kangana ने एक राजस्थानी थाली की फोटो डाली और बताया कि वो राजस्थान में थी और उन्होंने लाल मांस खाया। इन ट्वीट्स के बाद kangana बुरी तरह ट्रोल हुई। आपको बता दें कि kangana इस बार बीजेपी की तरफ से लोकसभा चुनाव में उतरेंगी, वो भी हिमाचल प्रदेश के मंडी सीट से।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News24.